स्वागत है आप सभी का सीटिएच अजीव के सान में आज हम लोग स्री प्रोगामिंग में जो टॉपिक कम्प्रेट कर चुके हैं उससे संबंदित टॉप टेन कोशन को देखेंगे टेस्ट के रूप में और एक टॉपिक जो है आपका प्रोगामिंग लेंगवेज क्या होता यह हम कर चुके हैं फिर हम लोग देखे हैं कि प्रोगामिंग लेंगवेज कितने ब्रगार के होते हैं उसके बाद हम लोग देखें कि अल्गोरिथम किसे करते हैं फिर देखें एक अच्छे अल्गोरिथम का क्या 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 होता है या फिर उसका क्या होता है जिसमें हम लो और एल्गोरिथम से संब्सक्राइब बहुत सारे कोस्टन को भी हम लो डिसकस कर चुके हैं तो इसी से संब्सक्राइब दस को सब्सक्राइब हम लो टेस्ट के रूप में देखेंगे और कंप्यूटर साइन्स थर्ड समस्टर के छात्रों के लिए और कोचिंग स्टार्ट है और यह 25 जुलाई सही चल रहा है जिसे आगे हम बहुत निकाल चुके हैं यादि इन में से कोई भी इंट्रेस्टेड हैं तो आप जोईन कर सकते हैं जोईन करने के लिए आपके स्क्रीन के नंबर दीके रहा है माइल नंबर 8084-370-470 तो इसे आप क कोई भी प्रोग्राम होता है वो क्या होता है क्या प्रोसेस होता है या प्रोसीडियोर होता है या अल्गोरिताम होता है या फिर इन में से कोई नहीं तो कोई भी जो प्रोग्राम होता है वो किसी भी प्रोग्लम के स्लूशन का जो अस्टेप बाई अस्टेप स्लूशन होत तो किसका step by step और जहां step by step के बात आती है तो हम लोग क्या करते हैं अल्गोरिफम को देखते हैं इसका previous वीडियो में देख चुके हैं online class में भी देख चुके हैं यदि आप को कोई दिक्कत है या नहीं देखे हैं तो दिक्क्रिशन में लिंक दिये जा रहा है उस वीडियो का आप देख सकते हैं तो कोई भी प्रोग्राम जोता है न वो अल्गोरिफम होता है every program is an algorithm but vice versa is not true क्या है कि इसका उल्टा जो है न true नहीं है एक false है सभी प्रोग्राम एल्गोरिफम होते हैं लेकिन सभी एल्गोरिफम प्रोग्राम नहीं होते हैं यह ध्यान रखेंगे कि सभी एल्गोरिफम प्रोग्राम नहीं होते हैं लेकिन सभी प्रोग्राम प्रॉलम क्या करते हैं तो ये तो डीपनिशन है कीसका अल्गोरिफाम का भो देख चुकि हैं तो अल्गोरिथम is the step by step method to solve a problem तो इसका राइटेंस हो जाएगा भी हो जाएगा next question है question number 3 C language is developed by तो C language किसके त्वर्ण डबलब किया गया है आपको यह बताना है हम लोग देख चुके हैं जब programming language देख रहे थे तो 1972 में C language को डबलब किया गया है बेल लेबरोट्रिव में डेनिस रिची के द्वारा इसको डबलब किया गया है इसका जो डेख नोट्स है उसमें भी इसका पुरा डिटेल्स में चर्चा किया गया है उसके जो आपको पीडियाप में मिल जाएगा प्रिसक्रिप्शन में घुझे और यहां पर ब्लांक के अपको फील करना है क्या है खाल् Всем हो जागा अब भी नेक्स्ट कुस्टान है यहां पे ब्लैंक के स्पिर यहां पे फिल करना को is a software that convert one language to another language इन में से कौन सा एक software है जो एक language से दूसरे language में convert करने का काम करता है देखिए algorithm सबसे पहला तो कड़ जाएगा यह software नहीं है यह क्या है step by step procedure का representation है फ्लो चार्ट क्या है अलगोरिथम का graphical या pictorial representation है तो यह दोनों कट गया अब यह दोनों जो है न दोनों ही हमारा होता है software अब इसमें करता है कि कौन सा जोना एक दूसरे से अधर लेंगोज में कनवर्ट करने काम करता है तो नाम से ही प्रांस्लेटर ट्रांस्लेटर इजे सफ्ट्वेर दैट कनवर्ट वन लेंग्वेज टू नदर लेंग्वेज इसको आम देख भी चुके है प्रिविएस क्लास में कि ट्रांस्लेटर क्या होता है और तीन तरह के पढ़ेते कमपाइलर इंटर पेलर और एसेमलर इसका राट अशर का हो जाएगा सइय जाका वर सी को सामには सी इज Marin अपको इस अशर प्रॉस्त क्या है है घ्रत कि नंदि मेंड़ आए लेंग्वेज़र मेंक्वेज है है just like a English language जिजे C language, C language क्या है just like a similar to English language तो जो भी हम लोग समझता है human being समझता है programmer समझता है उसे कहते हैं C language और high level language और जो machine समझता है उसे कहते हैं 0 और 1 जिसे कहते हैं machine language या low level language तो C क्या है आपका high level language, right answer C, C ध्यान रखेंगे high level language है a language which does not require any translator वैसा language जिसे किसी भी translator की आप सकता नहीं पढ़ता है तो वैसा कौन सा language होता है तो हम लोग काम क्या है परते हैं computer पे तो computer क्या समझता है तो 0 1 तो वहीं language हो सकता है जिसमें किसी translator की उसको आउसकता नहीं पढ़ता है माल जै कि यहाँ पे एक person है ऐसे कि यह है आपको एक आदमी है यहाँ पे जो फ्रेंच का है आने कि France का है यहाँ पे दूसरा आदमी है जो कहा कहा है इंडिया का है अब इसमें क्या है कि जो इंडिया का है इसको हिंदी आती है और कोई language नहीं आती है जो फ्रेंच है फ्रांस का उसको सिर्फ फ्रेंच लेंगवज आती है तो क्या यहाँ पर communication possible है यहाँ पर communication possible नहीं है यहाँ पर क्या होगा एक गाइडर की आउसकता पड़ता है जो French को कनवाड़ करके हिंदी में समझा दे इसको और जो हिंदी को समझा करके आपको French में समझा दे तो यहाँ पर एक translator की आउसकता पड़ता है लेकिन अगर कोई आदमी है इसको भी Hindi आती है और इसको भी Hindi आती है है तो यहाँ पर किसी अच्वर्ण ओंसकता नहीं पड़ता है तो यहाँ पर वहीं बात है कि हमारा लो लेवल लेवेल है यानि कि Z- chart स्पें m तो इसका राइट एंसर का जाएगा A, A is the right answer, next question, निमोनिक्स code is used in which language, यहाँ पर M silent होता है, निमानिक्स code is used in which language, किस में यूज़ या जाता है, निमानिक्स क्या होता है, हम लोग फिछले क्लास में देख चुके हैं, जैसे कि addition के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, add, subtraction के लि जो code हम लोग यूज़ करते हैं, उसे कहते हैं, निमानिक्स code, और हम लोग प्रिविएस वीडियो में देखे भी थे, कि maximum 5 letters में आप निमानिक्स code को combine कर सकते हैं, और यह होता है, यह होता है, जो लो लेबल होता है, यह पहला option कर गया, high level में क्या होता है, कि यह भी निमानि सकता है, वो middle level language, याने की assembly language में यूज़ करते हैं, तो इसका राइट इसर का हो जाएगा, आप देखिए, यह option और यहाँ पर D option, दोनों क्या हो गया, सेम हो गया है, तो यह mistake से दोनों सेम हो गया है, राइट इसर हो जाएगा, नेक्स को सम जाएगा, which of the flowing is not a characteristics of algorithm, इन में से कौन algorithm का characteristics नहीं है, तो मदो पांस characteristics देखाते हैं, जिसमें input था, ठीक है, उसका राइट पूट था, फिर finiteness था, definiteness था, और effective less था, आप देख लिजिए यहाँ पर, तो input है, output है, finiteness है, infiniteness क्या होता है, नहीं होता है, definiteness होता है, और एक effectiveness होता है, लेकिन infiniteness नहीं होता है, आपको कौन नहीं है, not a characteristic, तो इसका right answer हो जाएगा, c, c is the right answer, इसका हो जाएगा, तो इसका जो है न वीडियो जो है आवलेबल है, आपको decision में इसका भी link दे दे रहा है, आप वहाँ से watch कर सकते हैं, इसका की characteristic क्या होता है, या good quality क्या होता है, एक अच्छे algorithm कार कर गया, next question and last question देखते हैं हम लो, कि ANSI का, जो है न फूल फॉर तो American National Standard Institute में देखेंगे, यहाँ पर American है, अमेरिकान है, यह African तो cut जाएगा, और last क्या आप आएगा, national, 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 national सब में है, फिर standard भी सब में है, कोई दिकत नहीं है, यहाँ पर है information, ठीक न, तो हमको देखना किस में है, यह 200 का cut चुका है, C और D cut चुका है, तो B और M, पर information, तो information क्या होगा, नहीं होगा, तो यह 10 question आपका हो गया, जो अभी तक हम लोग syllabus complete किये हैं, उसे संबंदित, इसी तरह से जो भी हम लोग topic वाटते जाएंगे, उसे यतने भी question बन सकते हैं, important उसे हम लोग देखेंगे, test के रूब में, यादि आपको अच्छा लगता ह इसको लाइक करें, और subscribe करें चैनल को, CTH के समय को, और आपने दोस्तों को share करें, जिससे उसे भी कुछ लाव हो सके, और यादि आप interested हैं class के लिए, तो आप दिए गए नंबर पे WhatsApp कर से आप process जान सकते हैं, तो मिलते हैं फिर से next video में तक तक के लिए, धन्यबाद आन तक ब्रीबाद देखने के लिए